हेलो दोस्तों मेरा नाम समी है आप देख रहे हैं वस्तेश और आज मेरे पास है Amazon Fire TV Stick जी हाँ इसे हम Unbox भी करेंगे और इसे चला कर भी देखेंगे कि ये कैसे काम करता है क्या ये बैटर है Google Chromecast से तो चलिए देखते हैं तो दोस्तों ये रहा Amazon का प्रोड़क्ट जो के Fire TV Stick है और आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ With Voice Remote और इसमें कुछ Apps भी बनी हुई है यहाँ पे Hot Star है, Netflix है, Ditto, Woot और Eros Now, NDTV बगएरा बगएरा और यहाँ पे कुछ लिखा भी है कि इसके अंदर क्या-क्या अविलेबल है और इसमें कुछ Specifications भी हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है Voice Search, Dolby Audio और Mimo Wi-Fi, 1080p Full HD और Quad-Code Processor है इसके अंदर ताकि ये Fast चले मैं आपको पहले बता दूँ, अगर आपके पास Internet नहीं है, तो ये चीज आपके काम की नहीं है, तो आपको एक अच्छा Broadband चाहिए, at least 4 Mbps या 8 Mbps Speed का, जो के बहुत कम Buffering में चीज़े चला सके, जैसे यहाँ इन्होंने Mention किया है, Say Goodbye to Buffering, जो के पॉसिबल नहीं है अगर आपका Net Slow है, तो चलिए जादेर नहीं करते हैं, और इसकी कीमत भी मैं आपको वता देता हूँ, इसकी कीमत जो है, वो 3,999 रुपए है, और ये Prime Deal वगएर पे सस्ता मिल जाता है, देखते हैं कि ये 4,000 रुपए का Product वर्थ भी है कि नहीं, तो चलिए इसे खोलते हैं, अंद तो ये निकली है कुछ Manuals, और इसके Box में ये रही Micro USB Cable, ये आप देख सकते हैं, USB to Micro USB Cable है ये, और ये है इसका HDMI Extender, तो ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप इसको Fire Stick को लगाएंगे, और ये आपके TV में लग जाएगा, अगर जरूत हो तो वर्ण आप Direct भी लगा सकते ह तो चलिए देखते हैं इसको भी, ये दो AAA बैटरीज, और ये बहुत ही Sleek और छोटा सा Remote Controller, ये देख सकते हैं, कुछी बटन्स हैं इसके अंदर, तो जी ये रहा रिमोट, और बहुत भी Light है क्योंकि इसमें अभी बैटरीज नहीं डली है, और काफी Limited बटन्स हैं इसके अ OK का बटन है, और ये Voice Command है, ये Return, Home, Menu, Play, Reverse, Forward, बस यही बटन्स हैं और यहाँ Amazon की शाइनी सी ब्रेंडिंग है, चले इसे खोल के देखते हैं, ये ऐसे शायद ऊपर उपर उशो कर खुलेगा, ये खुल गया है, बैटरीज इसमें लगा लेते हैं, और ये उपर से नीचे की साइड इसको वापिस, बहुत स्लीक, छोटा से रिमोट है, ये देख सकते हैं मेरे हाद में, चले इसे भी साइड पर रखते हैं, अब ये है, जी मेन चीज, तो ये देख लेते हैं, और आपके पास अगर Amazon Prime Membership है, तो आप बहुत फायदे में, और काफी सस्ती मिलती है, 500 र रुपय में, और आगे चलके अगर वो इंक्रीज हो, तो मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ, बट अभी तो 499 में है, और काफी अच्छा कंटेंट है, Amazon Prime का, ये देखिए, इसका HDMI पोर्ट है, और काफी चौड़ी है, ये आगे से देख सकते हैं आप, तो ये एक्स्टेंडर इस सकते हैं, टीवी के अंदर तो क्या है, जाद जगा नहीं लेगा, और ये ऐसे ही रहेगा, इसे भी साइड में रखते हैं, और लास्ट में, ये है जी, इसका चार्जर, जी हैं, पावर एडप्टर है, ये आपको लगाय रखना पड़ेगा, अगर आपको फाइर टीवी चलानी है, तो और ये ये यूएसबी सपोर्टेड है, तो चलिए इसे जल्दी से सैट अप करके देखते हैं, अपने टीवी पे, या मॉनिटर पे, तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये कैसे सैट अप होता और कैसे चलता है, तो ये आगे है, फाइर टीवी स्टिक, तो चलि हो रहा है, और इसके रिमोट की बहुत अच्छे खास बात है, कि इसे आपको पॉइंट करके चलानी की ज़रूत नहीं है, क्योंकि ये वाइफाई के दूरू चलता है, जैसे अपने वाइडलेस कीबोर्ड माउस आते हैं, वैसी ये रिमोट भी काम करता है, तो आप इसे कि लूटूथ बेटर देन आयर ब्लास्टर और ये कहीं पर भी डारेक्शन करिये तो ये चलेगा, तो मेरा इस पर अलड़ी अकाउंट है, तो चलिए इसे कंटिन्यू करते हैं, तो ये नेटवर्क स्पीड चेक कर रहा है, तो ये कुछ, ये फ़ंक्शन्स बता रहा है, अटमेटिकली, जी हाँ, इसकी रिमोट की एप भी आप कर सकते हैं, तो ये इसका इंट्रो था, आप देख लेते हैं, ये आप देख सकते हैं, इसका यू आई, और काफी अच्छा यू आई दिख रहा है, तो चलिए होट स्टार सर्च करके देखते हैं, तो ये आ गई होट स्टार के एप, चलिए इस इंस्टॉल करके देखते हैं, तो दोस्तों, मैं आपको बता दू, मेरे Amazon Prime में कुछ error आ रहा था, network error और और apps चल रही थी, बट Amazon Prime की जो भी वीडियो से नहीं चल रही थी, तो मैंने कॉल किया, उन्होंने ये rectify कर दिया है, तो let's see, यह आप देख सकते हैं, यह बहुत अच्छी सीरीज है, Inside Edge, so go for it, बट बच्चे ना देखें, क्योंकि काफी सारा adult content है इसके इंदर, तो यह काफी अच्छी सीरीज है और काफी अच्छे सके इंदर options हैं, let's see, अब हम क्या चला सकते हैं, Movies में देख लेते हैं, let's see, जैसे कि यह है, Star Trek Beyond, Watch with Prime, और यह देखें, यह चल गया है, 1080p, आपको दिख रहा होगा नीचे, लिखा रहा है यह, और यह भी HD पे हो गया, यह क्या है, थोड़ा सा buffering करता है, तब तक कुछ सेकेंड में यह फिर ठीक हो जाता है, और इसमें जै आप देख सकते हैं English, Hindi, तो आपको English में देखनी है, English में देखनी है, Hindi में देखनी है, तो यह भी एक option है, लेकिन हर movie में नहीं होता है, तो किसी-किसी में रहता है, और यहां subtitle भी आप select कर सकते हैं, तो यहां से आप style वगरा भी इसके change कर सकते हैं, तो अभी यह कुछ जो सब्टाइटल भी आ रहे हैं, काफी अच्छी चीज है, और मुझे काफी अच्छा लग रहा है, और review में क्या बनाऊंगा, देखता हूँ अगर इसमें कुछ मुझे update मिले, कुछ अच्छा लगा या कुछ नए आया तो मैं जरूर इसके लिए review बनाऊंगा, बागे आपके सामने ये है, और काफी अच्छा चल रहा है, कोई problem नहीं है, और ये देख सकते हैं, आप इसके अंदर सब कुछ है, आपकी apps है, Netflix, अगर आपके पास अच्छा internet चाहिए, बाकी इसके अंदर सब कुछ है, आप देख सकते हैं, तो और इसकी membership सबसे सस्ती है, जो के 500 499 रुपए है, और ये शायद आगे चल के बढ़ जाए, तो मुझे पता नहीं है, हो सकता हजार रुपए होजा, फिर भी एक अच्छी membership है, क्योंकि पूरी साल की है, जैसे Netflix है, वो तो साड़े 600, ये 800 रुपए के plans हैं, उसके अंदर, मन्त के, और Hotstar का भी 200 रुपए का है तो ये काफी अच्छा है, और काफी अच्छा चल रहा है, तो चलिए, अभी इस वीडियो को ये खतम करते हैं, अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी है, तो ज़रूरी से लाइक करें, मैरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और मैं आपको मिलूँगा फिर किसी नई वीडियो में तब तक के लिए शुक्रिया, थैंक यू